वेलो फ्रेंस मैं तरू कुमार आप सभी का अच्छीवों में स्वागत परता हूं आज हम लोग इस वीडियो में मैं अपने बारे में बता दो मैं बढ़तमान भरत सरकार के मंत्राले में कारेक कर रहा हूं ठीक है आज हम लोग इस वीडियो में मद्यकालन निहतियास के बारे के कंप्रीट एस्टडी करेंगे इसमें जो सारे टॉपिक्स हैं जहां से आपके नेक्टिया में पॉर्शन स्क्रीट डारेक्ली पूछा जा रहा है तो जैसे कि बात करें मुसलीम आक्रमण के बारे में तो यहां पे अरव आक्रमण जो था अरव आक्रमण महमुद गजनवी और महमुद गोरी तो महमुद गोरी था महमुद गोरी इन सब बारे में यहां पे डिटेल एस कड़ी करेंगे साथ में बात करेंगे दिल्ली सल्तनिक्ति बात करें यहां पे तुलांबंस उलांबंस लग बंस और लोधी बंस के बारें डिटेल में स्टड़ी करेंगे जहां से तो लगातार पॉप्शन्स कूछा जा रहा है यह दे बार करें तो बीजेन अगर समदाजी के बारें डिटेल में स्टड़ी करेंगे मुगल्बंस में बाबर्द, औरमयु, अकबर और साधै काँश, ध्यागिर्थ और अंगेर्ष परी को खाणी बारें देखतें और तो अरब आक्रमुन के यहां पर बात करें मुहबद बिन कासम के नत्रत ना पर अरगो ने आक्रमाल किया था पर अर्बो ने अक्रमन तहाँ पर किया था यह फर्स्ट रें पर सेंघ की या था उना पर सेंघ किया था और उसमें जिसेंद का सासा कौन था वेज्वेक उसका साशक नाम था दाइए उसका साशक नाम क्या था त। बात करें तो उद्धेश क्या था घंधवलत को लुटना चाहते था ठीक है घंधवलत को लुटना और इहां पर दूसरा उद्धेशताउन इस्लाम धर्व का भड़त में इस्लाम धर्व का जाबसार करना तर्फ की धर्म का प्रचार प्रसार का ठीक है तो यह बेसिकले उनके दो वह देश से थे ठीक है यह हम बात रहें यहां पर अब आपर मुझत बात बात रहें महमुद दजने होगे महमुद घजने की बात करें हम पर तो इसके अस्थापना किसने क्या था इसकी अस्थापना जो था अलब पर गिनने किया था अलफ्ट पीरिण के द्वारत किया गया था अब कब भी आ गया था नोसो बद्दिस इसके राध्हानी कहां बनाएगे इसकी राध्हानी कहां पर बनाएगे गजनी में बनाएगे ठीक है तो घजनी समराजी की इसने किया था अलफ्ट न गिनने किया था तब किया था नोसो बद्दिस इसकी अब्रे में इसको अपने राध्हानी कहां पर बनाएगे राध्हानी में बात करें यहां महहूत गजनी के बाए में तो जो 27 वर्ष की उम्ड़े में 27 वर्ष की उम्ड़े में 998 इस्वी में गजनी समराजी की गद्धी पए क्या हुआ था ठीक है इसने भारत पर 17 बार अक्रमण के आ था पर इसका इसका किस रिजन से अक्रमर क्या बैसिकली वहिए धन दौलयोग करते थे नहीं आपकर लूट आपकर के वहिए धन दौलट करें यहां पर मोहमद गोडी के बारे में नहीं मुद्ध राज्राई के बारे में मुहम्मद फिर्ध्यू जो तया दो जो गजनी है डशनी के अधिन एक छोटा सा राजे था वाहत घजनी समराजी के अंदर में एक छोटा सा राज वाहत नहीं काओ क्या था ससा राज और इसने भारत पर पहली बार अक्रमर किया था मुहम्मद कोरी ने भारत पर पहली बार अक्रमर की बात का है राध राध accordance के बिजर्द की अहुतर है ये सित्अ आध और कि बारती दूसरा आक्रमर के वपारन जो जो गया है जो रो नर्व ने पार्टन घुzersरा पाटन गुज्रात पर किया था और कभी किया था तरहां पर मुझदान में तहां पर मुझदान में और यहां का सासक था इसने मुखमद तो पोडि को बोड़ी तरह से चया-कया था पराजिक ख्या बात करें अब यहां पर कि मुखमद गोड़ी ने फिर 1191 में 1192 और 1192 कहां जूद कि उखे आता तराइन का यूद हुआ था आप है तरह न sons और किस यूद में किसके किससे पिचे His हूए और को मोहमद तुडी और पिठ्वी राज चोहान के पिच में Your परष्ट वाले में 1191 वाले में पिठ्वी राज scent ने मोहमद तूरी कोहरा दिया च्छाहन बना लना गया मुहम्मद गोरी ने यहां पर पित्रो अच्या और तो किसके मदर्चार आया था जैचान की मदर्चार आया था फाइनली जो मुहम्मद गोरी था उसके हत्या 15 मार्च 15 मार्च 126 को कर देंते 15 मार्च 1226 को इसने अची कंडिया ख़ड दीते हैं तो यह था मुस्लिप क्रम्लिक ले बारे में पारे पारे में के जंस के पर देंते बात करें हम दिल्ली सलतनां के बारे बात करें सो चे sophistic हो आपके शुलां के स्थापना किस ने किया था कोई तो कोई संस्थापक होगा इसका तो इसका संस्थापक अगुलाम बाइस्था तो संस्थापक बताए कौन सा था कुट्व बदिन एव कुट्व बदिन एव कुट्व बदिन एव कुट्व बदिन एव इसका संस्थापक था और इसने अगुल मुहमद गौरी के बाद यहां पर भारत में समराजी किस अस्थाफित किया कुतो बुदिन एवग नहीं किया और किस पर किया तो गुलांट के नम से इस्थाफित किया रहा है बात करें यहां पर तो इसने अपनी राध्वानी कहां बना है और लःनी राध्वानी राध्वानी लाहर को बना गया नहीं वदिन ए वुंतवान लाहर को से ले राध्वानी पर और कि Бात करें यहां पर तो कि यूदाःव कहीं सेनापती था ठीक है उसतनापती उसका नाम त्यान था बख्तियार जे गें ठीक है भर्वाद कोशा जाता है कि नालंदा पिष्व पिश को इसने वश्व क्थे ने किया ठीक है और यहां पर कुतोबदिन एवख कर सहे ना बात करें यहां पर कुतोबदिन एवख की और मृत्यू के बारे में तो कुतोबदिन एवख की जो मृत्यू थी कि वह 1210 में कि तो फिद्य ने वटनकी और फिटीस मतलब भोड़े से चुगान खेल रहा था तो भोड़े से गिर जिर पर इसका निपा हुआ के फिल जाना एंगा पर इसको धफनाया कहां गया था तेमिलख्यों होने के बाद इसको धफनाया था लहर यह बात करें इसी गुलाम बंस में एक सासक था इल्टुत्मिस था यह क्या था बिसिकली कि तुर्क्य मेंस्तान का इल्वरी तुर्क क्या था इल्वरी योगता यह भी पूछा जाता है क्या था गुलाम बंस मेंस्ता व क्या था गुलाम और उसका इसा क्या था और उसका ढमाध पर गुलाम पे था क्या था और इसका दामाध पर था तो जब तो समय जो इन्तुत्मीस था वो तरहां का गवर्नर्ट वो बदाईयों का गवर्नर्ट था बदाईयों का गवर्नर्ट था क्लिया रहे लेकर आया दिल्ली आया फिर इसकी जो मृत्तु हो गई कि 1236 में इसकी क्या हो गई बात करें इसी में गुलाम बंस में एक और महां तो महिला साथक थी उसका नाम था रजिया बेगम की प्रत्रम मुस्लिम महिला थी जिसने प्रत्रम मुस्लिम की पागदूर समाला कि यहां पर एक चीज और बात करते हैं यहां पर कि जो इल्टुद्मिस था उसके कुछ एक इंपोर्टेंट टांस नों ने किये हुए थे ठीक है तो भी एक लगतार एंजांस में प्रूच्वा जा रहा है उसके कारे के बारे में इसने कुतुम मिनार है कुतुम मिनार उसके निर्मान को फोड़ इसने कंप्रिट कर आया था इसने सबसे पहले सुद्ध अरभी सिख्के जारी किये थे तो अरभी सिख्के जारी तो अरभी सिख्के जारी भी करनार जुभीiska का और एक इक्षा को खुछ मिपार के नाव क्या था कंप्रणाच्य उस तब्स गिलांग को अच्छी हलगा है ठीक है एक चालिश सर्थ जो तुलांग सर्थ आपने उनको त्विला करते एक लिए समया थे ठीक है तो इसके जो चार इंपोर्टेंट वक्स हैं तो काफी एक एकजाम्स को पॉइंट अब विस सा काफी इंपोर्टें है तो प्ले दिन को याद रखेगा आ फीर टरचिया बीगम के बारा बात करें तो फॉस्ता मुस्लीम महिला थे जिसने अपना अब शासंण का पागरोड्र समाल था रज़िया नहीं किया कि है तो है कि अुष्छ जो उसका पूरुस समय ते हैर व Belgium आब है की तरहिया डны लिकिर इसकहिए तरह गाणते निलेantic तो होगा काबा था जाता है काबा ठीक है पर कुल्ला मतब कोपी कुल्ला कोपी पहंतर के क्या दर्वार में जाने लगी ठीक है इसके जो साधी हुई थी ओ अल दुनिया से हुई थे क्ली हां गुलाम बंस में पॉनिया से साधी की आते दे से साधी हुई थे पुलांबंस में एक और साकर वनट के बात करें तो वनट के बारें बात करें तो वनट के वास्तृट नाम भद बठा है गहाव दिन को इसने क्या जो बनाया था में उसका नास कर दिया तो तुरता लेचि-हां गादिंग का इसने क्या पत्री तप्क्रदिया इसने अपने दरवार में सेजदा और पाइबोस के प्रफासरेटी सेजदा और पाइबोस मतलब जूब करके प्रणाम करना और पायर के छून पाइबोस प्रफासरे इसना क्या किया था शुरुतिया आये बात करें यहां पर तो इसने के और तेवहर शुरुपिया उस्तना नौ रोज रग नौ रोज तेवहर शुरुतिया आये इसके दरवार में बात करें तो इसके दरवार में प्रसी के प्रसीद कभी रहते थे उनका नाम क्या था अमिर्ग फुसरो और अमिर्ग वस्त और अमिर्ग वस्त अधिया तो एक गुलाम बंस के बारे में और इंपोर्टेंट वार कंसेप्ट का जहां से लगता आपके एक दांक्स में कोश्चन रुच जा रहे हैं तो नेक्स स्टाट कर टेंबर खिल्जी बंस के बारे में देखने हैं हम यह आपे तो गुलाम बंस का जो खत्म हुआ तो उससे में और इसका अध्षापने किसने किया त जलालू जलालू दे पिरोज फिरोज खिल्जी साथासिंगा किया तो अक्टवा स्थापने किया ता इसका तो अक्तवा अध्षापने किया तो तो 13 जून राधधभानी को यहां बनाया था चांड कई क्यों आपनी राधभानी बनाया था जलालोदिन फिरोज खिल जी के खत्या ठीक है उसके भतिजा और दामाद था इसके जो खत्या है उसका भतिजा और दामाद किसके दोरा आलाओ देन फिल जीने अड़े अठीक बढ़े अधार अभी अधार आलाओ रख और देन फिलिन फिलिने इसके पट्यश्पिर बढ़े जैए और पर प्रहत्य कर दिया थो इसने इलाहा वर उसमें उसको पड़ा मानिक पुर्टा जाए रहा है क्लियर है ति अधनी शुल्टान कब बनाया ठिनी का सुनतान क मना वर बारा आख्तब्र2 थे क्या इसके बच्मन का नाम क्या थो बच्पन का नां में यदि बात करें बच्पन का नाम की दिक है मैं यहां पर तो अलाउधन खेल जी ने जो सेना थी उसको नगतर देना अस्थाइस सेना यहां रखना शुरूक है और उन जो सेना थी उनको नगत देना सुरूप है अगर वेतन देना क्या किया है अलाल दिन खेडिये नहीं घोड़ा दागने जो घोड़ा होते हैं और साइनिकों की जो भुलिया होते हैं इसको लिखने के प्रता सुरूप लागी और साइनिकों की गुलिया जो थी इसको लिखने का प्रता सुरूप यहां पर इसने और क्या हम किया किसने जो बुर आजसों का जो प्रता दर था इसको वाले किता लिया जाता था था हाफ लिया जाता था उसको बढ़ा करें तो इसने बात करें हम लोग तो इसने अब बैसिकली अब मार्केट को कंट्रोल करनाई के लिए उसमें जो उसने एक को प्रणाली सुरूपिया उसके क्या था मुल्य नियंत्रा प्रणाली में क्या था जो बैपारी कोई समान लेने गया और बैपारी ने विमानी करके कम तॉल दिया उसना में क्या कर दा था उस बात करें कि उसने मली काफूर को उसने मली काफूर को उसने दच्छे भारत के बीजय के लिए उसने बीजय के लिए बात करें यहां पर और अलाजने ख्रीजी के बारे में तो अलाजने ख्रीजी ने यहां पर देवी अधिकार के सिधांत को इसने चलाया है और खुद को उसने सिकंदर एसानी का वपादी दे दिया था शिकंदर है अलाजने ख्रीजी की जो मृत्तु होई थी जो इंत्रित्व की बात करें इसकी तो पांच चैनुरी तेरा सच्छलोफ को इसके इंत्रित्व होगी एग्यां तो इसके बाद तो इसके बाद ंसके बाद खुआ था मुबारक खिल्जी ठीक है मुबारक खिल्जी एक्सासक खिल्जी में उसको बिसिकली क्या होता था कि दर्बार में इस्त्रियों के वेस्तुसा में आ जाता था था जैंसी आवस्ता में दोड़ा करें में नेक्स बात करें हम लोग दुगलग बंच के बारे में बात करें तो यहां पे नहीं किसने प्यात्म तोगलग मंस्के स्थाप ने संस्थाप कॉं तो संस्थाप किस्था था था गाजी मलिक था गाजी मलिक था या उसको आपलो गया सुधें तुगलग भी कहा जाता था तो इसने अस्थाफना किया और गद्धी को बैठा दिल्ली की गद्धी पर बैठा था आठ सेक्टमबर 2020 तो इसने दिल्ली में एक दिल्ली के समीप के इसने एक नगरता स्थाफना किया उसका नाम के रख तो लटाबा तो लटाब पाद नामक नगर के इसने क्या किया अश्था एक आए गया सुधिन तुखलक की बात करें तो इसका जो मृट्ट्व था मृट्व जो था वो तेरे सौपचीस में बंगाल से अभियान करके लोट रहा था उसी समय बंगाल से अभियान करके वापस आ रहा था उसी और सिस हमें जूना खां के दवारा उसकी मृत्व थी बंगाल गही कि उसकी मृत्व कॉपट्व हो गई तो जुना के दवारा उसकी दिख यूतरा जा जाता है मुहमब बिन मुहम्बद बिन तुगलग को ही जुनाखा कहा जाता है कि जो मुहम्बद बिन तुगलग था उस समय मद्द तालिम जो सभी सुल्तान को इसमें सबसे ज्यादा सिक्षित था सबसे ज्यादा सरवाधिक सिक्षित था सरवाधिक सिक्षित था बिद्वान था उसल सासक नहीं था नहीं नहीं था बड़ योगी बैक्टिक आ जाता है वह समय योगे कंपर दो ठीकिन बात करें इसले कि इसने काफी तो कि ये जैसे कि इस ने पर वहरतन के बात करें इसने तो अपने राद्धानी को इसने दिल्ली से डिव गिरी लेकर नहीं कि गया जो तुमिं दुलता बात का जाएएं छैने तुम में दुब डुलता बात हैं दूसरा इसने क्या आता इसने संकेतिक मुद्रा का प्रस्लेंट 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 प्रस यात्रिक कि बन तूता क्या नांता उसका इपन बत्टुता कि इस ने अब मौवद बिन तुगलक ने इसको तिली का जी बनाये और रादूद बना करते चीन बेडिया था यहां बनाये तिली का जी बनाये और इसको फिर रादूद बना करें कहां बेडिया गया था चीन बेडिया था ठीक है पाक्त करें यहां पेहूं रोग कि मौवद मिन तुगलक के मिद्ट्व के बाद यहां का जोत और प्रिस्थासक बना उकर बना फिरोज साथ उपलाग कोन इसने आफिरोज साथ उलकसासक बना उसने प्रिस्थाब किया प्रिस्थान चैक्से अश्यक आ रहे थे तो उसने चौबिस परहों को सवाठ गया था था चुयोंक कर जो जो फाहले से और जो यह यह दो चैक्स आरे तो उसने जो 24 परोश्ट कारति को सुनक को सब्सक्राइब जो टैक्सिस थे बड़ों कुछ ने क्या किया था समप किया था इनके बदले में उसने सिर्फ चार कर चलाए चार पर चलाए चार उपर पर कौंसे थे राज पराज कुम्स कुम्स जजिया और जखाद जजिया और जखाद खराज जो था तो क्या था जो लगान लगता था लगान कि जो खराज था बिसिकली वह गहर मुसल्मानों से यह लिया जाता है ज़िया जाने वाला तो भूमित टेक्स था एक गहर मुसल्मानों से खराज जाता है गहर मुसल्मानों था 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 है मिन्ट जर्योंं लगते थे इसको बात करें यहां पर ज़िया के बारे में तो इगहर मुसल्मानों पर जर्मिक टेक्स लगा जा जाता है उसको ज़िया का जाता था गहर मुसल्मानों कर दो जो मुसल्मान उस्टे तो जो भर्मिक कर लिया जादा था उसे जगात का जादा था मुसल्मानों पर जो धर्मिक कर लगाए जादा था उसे देखा था इसमें और देखते हैं जो धर्मिक कर लिया जादा था तो टोटन संपत्ति का चलिसवा ऐसा होता था इतना चलिसवा बागता था इसने पांच बड़ी नहरों का निर्मार कर रहा है इसके समय में सबसे अधिक दास होते थे दासों के सबसे ज़्यादा और कितने दास थे लगँगा तो एक लाख ऐसी हजार एक लाख ऐसी हजार दासिस के टाइम के थे तो सबसे ज्यादा अधिक सबसे अधिक दास्स के टाइम पट्टे फिरोशा दोगलक थे और इसके बीत्यू हुई थी कभूपीड़ते हो थे शेप्रमबर आसम थेडेसों जो सेन ने पद्धों को, जो सेन ने पद्ध तो पद्धों को उसने पन्स आगुना गुना आधे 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 आधे, ए तुगला को पर्क्स के बारे में था. फ्रेंट से यह दि लगता है कि वीडियो आपे एक जामस के ने उस्पूल है तो ब्रे चैनल पर सब्सक्राइब कर रहे हैं, वीडियो को लाइक हैं, शेपकर दूजे, तो शार्ट करते हैं आधे, लोधी इसे, लेखते हैं, लोधी बंस्ता, बारेंगे देखते हूं, तो लो लोधी. बालोड लोधी इसक रहे हैं ठीक है? और जो बालोड वन कहा जाता है कि दिध रठम, अफगान- राजी旗े स्ञ gwास्टत, या शामसत्त रहे हैं, delivering, अफगान राजी के डिल्लि पर रहे हैं, अफगान राजी की इसनी ने शांघ कह रहे हैं, या साह स्थाखत क माना पहलूर लुद्पी जो था अपने सर्दार जो थे उनको क्या खाता था सर्दारों को मकसद ही अलिक होता था मकसद पे अलिक होता था ठीक है और इसके एक और पी सेचता है कि जब सर्दार खड़े होते थे खड़े होते थे तो यह स्वयम्भी ख़बारा रहाता था यह रहे है बन्हें अधा नाम सिट्ण लोधी लोटी इसने आग्रा सरगे स्थापना किया था आग्रा और आग्रा के स्थापना किया था तो बंदरा सो चार में पंदरा सो चार में इसी ने एक सिकंदर लोदी ने घूमिक माप के लिए एक प्रच्च शुरू किया था वजे सिकंदर एक प्रच्च मापने के लिए इसका योज बगार था तो सिकंदर लोदी था वो गुल्रुखी नाम से सिर्शक से अब ढूरोखी सिर्शक से ठीड यहांगे तया कि लिखता सोएग फ़ादां के लिखंद से क्रें आवजाए प्रिष्णा आफ राधानी कहानके से वेट यहांग बना राधानी तो अगरा को प्लीषन ने डाहटानी बना रखा था सिकेंदर लोदीन एक बार नगरकोट ज्वाला मुर्थी मंदिर कि इस ने आखरमण किया उसने नगर कोट इस ने जो मंदिर के इस ने आखरमण किया और वहां कि जो मूर्तियां थी मूर्तियों को तो यसने मुर्थियों को चोड़ करके जो था उसरे अप्टकषन दे दिया था पसासाइयों तो यहां स्थना इनक्रोडय धर्वर मंस गॉद कर द defic Cheese लुए नीब में से शाप से में इक रोड़ि न तो को सब्सक्रण Curse इसने और भी कुछ ताम किया था कि इसने जो मुस्लिम पे ताजिया निकालने पर इसने प्रतिवन्द लगा दिया था और जो मुस्लिम इस्थ्रियों को इसने पीरों और संतों के मजार पे जाने पेशने क्या प्रतिवन नहीं प्रतिवन नहीं प्रसासन के बारे में तो इसका में इसमिल क्रति प्रतिवन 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 परन प्रतिवन पहले ही इसका κोरा कूश ही खामाली है मेंने का प्र Eli इन है वो है बल्वन और बल्वन और अलावदिन फिल्जी के समय में जो आमेर लोग ते उनसा कोई प्रफाव काम नहीं तर रहा था लेकिन यह बात करें कि जो आमेर लोग ते वो चरम उसको मतलब टॉप पर कप थे तो वो था लोधी बनता सासन काल में यह अपने चरम उसको मंत्री परिशक ती इसको क्या कहा जाता था इसको मजली से खिल्वत भाजाता था क्या कहा जाता था मजली इस यहां पर क्यों और निचीज है यहां से लगतार को सब्सक्राइस पूछा जाता है कि जो इक्टा प्रथा ता इसको किसने समख किया था इक्ता प्रथा को समाथ तो समख किसने किया था हुँ इत्ता प्रता को जो पिता किसने दुबारा शुरू किया था हुआ तुह लगने शुरू गया ले रहा है जो सल्टनक कालियन जो सासन था ठेटे कानून जो थे कानून जो थे इस पर अधारीख है तो वह थे सर्यत पुरान सर्यत पुरान और अधिस पर अधारी पर उस्यमें कानून दो तो सल्टनक कालियन बात करें तक उससा में जो अच्छे और नस्वले थे तोहां समगा जाए तो घुड़ों को तूर्क तूर्किक और और अधिक यां धारों और आधिक बीवाग के तो यहां पर देखते हैं कि कुछ बीवाग हैं वो और विवाग किससे संभंधिद है संबंदित के और किसके सासन में उन विभागों की बस अपने क्या गया तो उसमें तुसका सुल्टान पहुंद है ऐसा सब्वा है कि बात करें यहां पर तो दिवान है मुस्त्खराज दिवान है कि बात करें यहां पर दिवान एक हो गीची गिघ इए दिवान एक और ही के बाद करें तो इक रिसीवी वाग्ट करें तो इसके सासन कालेंट में शुरू कि आ गया तो मुहांबद बिन तुबलब इसको शुरू कर आ रहा है दिवान ए अर्ज दिवान ए अर्ज टिवान ए अर्ज कौन सा भी भागता तो सैन भी भागता और कि असके स्थरपना किसने एक रहा ही था तो बलबाद बात करें हम लोग यहां पर दिवान है बंदगां दिवान है बंदगां कैसे विभाग के लिए किसे किसे समय सबसे ज़्यादा दास्त है दिवान बंदगां के भापने चाहिए बात करें यहां पर दिवान एक खैराद के बात करें तो बिसे किसे भाग दान विभाग है और किसे समद्ने थे यह भी फिरो सब्सक्राइब नहीं करवाया था एक और विभाग है दिवान इस तब दुवान ए इस ठिखाव और और किसके टाइम पर शुरू कराया था तो यह सलतनत काल के कुछ इंपोरेंट और पैक्स और यहां से लगतार आपके पूछा जा रहा है अब बिजे नंगर समराजी के बाड़े में देखते हैं यहां अगलाक प्रेस के यह my other संबाज्य के बिचल की प्रेकाना ओर कुछ स्ठाफापक के बात पर परने तो तो तेरो सो शतिष में हमिराता अब भीन अगर का ज्तर होता जीम apoyo कि अगर्ण कि पूचश के पीदा कि नाम क्या था संगम उन्हों ने अपने पिता के नाम पर नहीं एक तो राजबन सुलूप किया उसका नाम क्या था संगम राजबन स्किर्ष ने अस्थापना क्या था ठीक है और विजयन अगर समराजी के राधानी कहां पर बनाएगे उसके ते जो राधानी थी राधानी क्यों नहां पर क्यों प विजोनाग समृराज मा नहीं एक खासक थे देव राय प्रतां। एन्हीं के शाशनेकाल में उसको उसको इकली का यात्री था। ऊसका नाम था निकलो क सीनुटिक। निकलो कॉंटिक। निकलो कॉंटिक था इरी से आया हुआ था। पिट्ली का किया था या थी बात करें यहांपे तो भीजनाद सम्राज जी में संगमम्त सब्से प्रतापी राजा था और इसको किस नाम से जाना जाता है इसको इमाड़ीदेव है ओने हो देवराय की नाम से धी इनको प्रेंगे ज़ाता है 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 और फिर यात्री था परस्तर परस्ति नाम से अब्दुल रज्यक का अब्दुल्रजा अब्दुल रज्यक अजित बात करें यहां पर एक अफिलेक्स में देवराद देतयों को क्या खाता हुआ है अभिलेक्ट में अभिलेक्ट तैनुसराथ देवराद देतियों को क्या कहा है जग बेट करता है जग बेट करता है इसका मतलब होता है हाथ क्या होता है आथकियों का शीचाब को फिक हाथ कि बाथ करें यहां पे विजलेक्ड समराजी कि पतन के बारे में प्यड़े ताली कोटा करदो यूद हुआ था ये बेसिकली हुआ कब था तेस जन्वरी तेस जन्वरी पंगरशन चूट पंगरशन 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 सब्सक्राइब यह खबगगा था इसलाऊ स्वीं सिरे इसंग आंपम डाजू में इला गाज हंक पीजापूर विचापूर अहमाद नगर्थ नगर्थ गलकुंदा गलकुंदा और पीटर यह चुछ चार राजित्तें उन्होंने अपने ग्रूप बना करके इस पे विजय नगर्पे आप्टमर कर दिया था ठीक है को साथ निधित कउ रहा हासा उसका नेटा ता और यहां बिजेन अगर के नगर्पाद से नेटमर कर रहाते उनका नाम क्या विजयंगर्थी बात परें तो अधो उनका नाम क्या रामराजर्थ किसे यूद्ध में तॉलखुटा के यूद्ध में वो इनके बुई तरह पराजे हुई थी और उस्ते बाद ही बीजय। स्थापक के बाद करें तो बाबर को मुगल्बांस के क्या माना जादा है सब्सक्राइब करें तो एक ऐसा मुसल्वान तो यह वह सुननी मुसल्वानता है सब्सक्राइब करें इसका जो टाइम प्रिएड है कब से तक तक है 1526 से ले करके 1520 टाइम प्रिएड है पति करें इनके बाबर के तो बाबर के पीता का नाम क्या था अंपर के पिता के नाम क्या था उमर से इसक कले प्रगनाब बात करें यहां पर तो बाबर के चार्ट पुद्रत पे उनका नाम क्या था पुमायो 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 टामराम अस्करी पुमायो टाम में करें लेकिन पाणी पत्ता जो था इसके लिए निर्नायक क्ता पाणी पत्तता जो युद्ध तेट्वजशक फेसे ख़ए पाणीपत अब्धुद्वा इसमिर परस्त Time बाबर ने चुक यूदिनिति का प्योंग क्या उसका नामता कि लमा यूझेनिति लमा मॉद्ट हां प्योंग क्यूग के ऊए और यहें पर उसने प्रृप्ठानी का भी प्रॉप्ऌडूरी तो फाने ताभी आपढ़ी इसे यूद्ध में इसके दो प्रसित निसाने बार्ज उड़का पी इसने यूज किये इसका नाम क्या था उस्ताद अली मुस्ताद अलीग और मुस्तफपा और मुस्त तौफट ठीक है तक यह सारी रिजन्स के वज़े से बावर यहां पर कापी बावर को जो था इसको उड़ारता के लिए उत्ता का जाता हूँ कलंदर का कलंदर को पादे उसन धारंप्या कलंदर को पाद भी इसने उड़ारता के लिए उसको कलंदर को पादे लिए बात करें यहां पर तो बावर की जो मृत्यू थी विज़ेत्यू आग्रा में होई ज़र्वा अथन्यु शब्वी तेसंबर लेकिन बाद में उसको काबुल ले जाकर के दफना आगा अगर आज पर क्यों लए जाए गया काबुल में उसने एक जगों को चुना था और आप उसको गया प्याएंगे दफना है हुमायू को बारे में देखें तो बावर का पुत्र हुमायू था तो हुमायू को जो बिसिकली था ठीके वो आगरा के गधी पर बैठा आगरा कब तो कितने वर्स्टे ओंटेंगे तेस वर्स्टे ओंटेंगे राए तक बैठा तो 19 December 2530 सब्सक्राइब इसने वा गदी सब्सक्राइब पार में सब्सक्राइब करता है तक स्टाइब तक इसने वापना समराज्य था इस ने अपने भाई जैसे उसको भाई को थे और कामरान को उसने काबूर और कंधार का छेत्र दिया काबूर और कंधार का छेत्र दिया मिर्जा अस्परी को इसने संभल दिया नापती संभल मिर्जा हिंदाल को इसने वह था हिंदाल को इसने अलवर और मेवार का छेत्र दिया अलवर और मेवार ठीक है और उसके अपना चाचेरा फाई जो था सुलिमान मिर्जेर इसको उसको हमायों ने बद्ध्सा का क्या बनाया प्रदेश्ट दे दिया सुर्ण बद्ध्स्र तो फुर्थ वहां तर क्या था सुविड़ा था ठीक है पत करें यहां पे तो हुमायों ने एक ने नगर के निरमान तर आया थापना किया उस नगर के नाम के पाथ दिन पना हुआ यहां पे बिलग्राम और पनाच के जुद्धे बिलग्राम और पनाच के नुग आए पाथ के लिज्वें दिन पनाच जोगी है बिलग्राम और पनाच कि यूद्ध हुआ एक यूद्ध कव वो तो 17 मई 2240 पर ये यूद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया तो सेर खांट और कुमायू तो बीच खांग और किसके बीच जूद्ध लड़ा गया नुद्ध रड़ा गया जिसमें क्या हुआ कुमायू पराजित हुआ और शेर खांग भीजय हुआ इसके बाद शेर खांग को शेर खांग जाता है इसने अगरा और दिली पर क्या कर लिया कप्ले कर लिए अगरा और बिल्दी पर क्या क्या है इसने कप्चा कर लिया और हुमायू को वहां से क्या करना पड़ा भागना पड़ा ठीक है बात करें यहां पर शेर सा सूरी के बारे में तो शेर सा सूरी के आप अप्पगान बंसेद बंसेद था अप्पगान बंसेद था है इसका जो जन्म हुआ था शेर सा सूरी के आदेम जन्म की बात करें तो जन्म हुआ था जन्म हुआ था इसके बच्पन का नाम है जाना जा बच्पन का नाम इसका परीद था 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 इसके पीता के बारें पीता का नाम का पसंद था जो जोन पूर राजी के क्या है जमेंदार जोन पूर राजी में के सासा राम जगह है सासा राम की क्या है जमेंदार बच्पन का नाम कैसे पड़ा तो इसने क्या किया था कि एक मतब एक सेर था उसको एक ही वार में उसको मार दिया था तो उस समय जो बिहार का आफगान सासक था उसका नाम था इसे परिफा उसको भेज नाम दिया सिर नाम दिया था थिक है अलगास पदीर गतर नहां मेंदार बात तरहें, तो सेर्थ की जो मृत्यू होती होई थी, कालेंजर के किला को पता करने के चक्कर में हो गया। किला को जितने के चक्कर में हो गया। ठीट है तो खेता है कि उहां पेव एक उफका नाम अग्नियास चला रहा थे हैं जिसके पट्वन की करा उसके बिच्वाद ही और उससे में कलेंजर का शास कौन था उसके शास का नाम के तीरत से तीरत थे करें सेर्शासुरी का मकबरा का यह मकबरा आप बनाएंगे तो सासारा में सेर्शा ने कुछ important works भी किये थे जैसे इसने पाभुलियत पाभुलियत और प्रथा शुरुट यह है इसने और पन्रह से कालिस में पाठ्टे कुत्र जो है पाठ्टे कुत्र का ना पठ्टना रखा था तो पाठ्टे कुत्र टो इससे नाम बदल कर क्या रख रहा था इसने जो जीटी रोट है जीटी रोट जीटी रोट जीटी रोट ठीक है उसका मरमत राया तो इसने डांक प्रथा शुरुट यह था तो इसने प्रथा शुरुट यह था और इसी के समय में इसने एक पवी थे उनका नाम है मौलिक मौहमद जैस्टी मौलिक मौहमद जैस्टी इसी के समपले था ठीक है जहां से पूछे जाते हैं आपके घ्याम में तो यह दिलग रहा है कि वीडियो आपके लिए यूजपूल है तो प्लीज चैनल को सब्स्क्राइब तर दीजिए एक से स्टार्ट करते हैं अब अपबर के बारे में देख से क्या युदान रहा है तो जो अपबर का जो सासन काल है वह 156 से 156 का टाइम रहा है ठीक है इसके अधि हम जन्म की बात करें जन्म की बात करें तो अक्बर का जन्म जो हुआ था 15 अक्टूबर अधिया जो नाम था अमीदा बानो बेड़ो अमीदा बानो बैड़ो अधियो कहां पर देजन्म हुआ था अमर कोट के राजा थे राजा थे उनका नाम था राणा वीर साल के माहल भावाट थे अक्पर के बच्पन का नाम यह दी तो इसके बच्पन का नाब कि आपकवार के बच्पन का नाम गुथा और जलाल का नाम था जलाल ठीक कर आपकवर का जो अधिया विशेक राएंगा ने और जब्सक्राइब तो कराये गए तो 14 फर्वरी 1556 का पर राजावी से क्लानौर की तस्तान है क्लानौर की कहां पर पंजाब की क्लानौर नामक तस्ताल पर इसका प्राजावी से करा लिया था यह बात करें अकबर की सिच्छक की अकबर के सिच्छक थे उनका नाम क्या था अब्दुल लतीव और यह बात किया यह तो अकबर का संदत्थ्व का काम किशने क्लिया था यह बायरम हां इसने अकबर ने दीन इलाही दीन इलाही धर्म चलाया था और इस धर्म को श्रिकार करने वोला प्रथम और आंति मिंगू कौन तेंग प्रथम और आंति मिंगू थे राजा बिरवग हुंदू राजा बेटर्व इनका जो रियल नाम था उनका रियल नाम था महेस्तास महेस्त तो क्या था दाम नाम था प्रिया है फिर अकबर के बारे में बात करें तो इसने जब भी रणाली से रूटिया यह किसे रियेट था राजस्ट प्राफिस्य रियेट था तैक्सेश प्राफिस्ट रॉप्ट्स यह जो आज़ेश राफ्र से ठीक इसी के समय में एक और बंदवध शुरू किया गया था उसके नाम था दह साला जह साला बंदवध और एक किसने इस पर दिवान थे उसके पर शुरू गया था राज़ें क्या थे लिवान के समय में प्रसित संगीत्तार थे उंतर नाम के अथा तांसे बाज बहादूर संगीत्तार के बाद के बाद करें नहीं के संगीत्तार तो तांसे बाज बहादूर हो गए वाज बहादूर और बताएं बावा राम दास राम दास पर पैजू बाव रहे और बैचू इस वाप रहे हैं ठीक है अकुबर के यह दिवाद तो अपबर ते जो सासन पढ़ा ली थे हैं सासन पढ़ा ले तो उसकी जो अधार क्या था था उसका मनसब्दारी प्रता तो इस पूंसे पर फैक्स हैं अकबर के बारे में यहां से लगता पूर्स प्यूचा जाकर बात करें हमें यहां पर आप नेक्स्ट चहांगीर के बारे में तो अकबर का उत्रा अधिकारी किसको बनाएगे सलीम सलीम इसका नाम का जहांगीर ठीक है तो अकबर का जो उत्रा अधिकारी बना सलीम और इसको किस से नाम से ज़दी पर बैठा था तो इसका नाम था मोहमद जहांगीर बात्साहिक गाजिर और एक अकबरती पर बैठा थ बात करें यहां पर इसके जन्म के बारे में तो जहांगेरी का जो जन्म हुआ था उकप हुआ था 30 अगस्त 30 अगस्त तुप्र सिच्छिन है ने सुईन हो यह रहा है और अकबर ने जो नाम रखा था किसके अगबर ने जो नाम रखा था उस समय के उनका नाम थे उनका नाम था सेख सलीम किस्ति के नाम पर ही और जहांगेरी का नाम अगबर ने सलीक करता था बात करें यहां पर ना कि अकबर का फूत्र था ठीक है फुसरो पांच में उसने अपने मतर जहांगेरी खिलाप उसने क्या विद्रोश रूप यह पर दिया और इस विद्रोश को सहायता किसने क्या था इस विद्रोश में सहायता क्या था अरजुन्तेवने था अरजुन्तेवने विद्रोश में सहायता क्या था था गुष्रोश को के नमर के गुरुके पांच वे गुरुष्ट थे तो अरजुन्त देवने जब बुस्रोश के सहायता की तो इसके जुष्रोश को करते जहां गेर ने अरजुन्तेवने को क्या ते दिल्वा दिया था हांस से इसाजा दिर्वा दिवान किसे बनाया गियास बेवां को बनाया गियास बेग जो था गियास बेग उसको अपना साही दिवान बने रहे के लिए गियां, इसको पाधि दिया इत्माद, quella गियाली के लिवा लुक्राश्यों क्या दिया, पाधि को बनायां जाता है कि जो जहांगी के साशन कल रहा है, भी चैत्रकला गियान कहते है इसके दरवार में जो प्रमुख चित्रकार के बात करें चित्रकार के बात करें चित्रकार रहे हो उनका नाम था आगा राजे आगा रजा अबूल हसन मुहमद नासिर पुस्तार मंसूर बात करें यहां पे तो जहांगील के दरवार में कुछ अंग्रेट यात्री आये थे तो यह भी पूछता है कि कौन-कौन से अंग्रेज उससे सासन काल में आया था तो और कैप्टन होकिंस आया था होकिंस कैप्टन होकिंस आया था ठीक है सर टॉमस रूह आया था तॉमस रूह आया था विल्याम फिंच आया था वे लियां पिंच ठीक है काफी फिंपूर्टेंट भूह विल्याम फिंच और एडवर्ट टैरी के चार जो अंग्रेस यहां नेक्स देखते हैं वो साहां के बारे में तो जहांगीर के बाद पर सिंहसन पर कौन बैठा था ठीक है साहा जहां ने जो दे आसफ खांग अनको इस ने वजीर का पत दिया वजीर का पत दिया ठीक है और महावद आपको इसने खान खाना के उपाद दिया था कौन सुपादे दिया था खान खाना के उपादे दिया था ठीक है इस ते को नोर जहां को इसने तो नहार भे दिया था और प्रतिवर्स उनको दो लाग खुप dus तजोला उनको प्रतीवर्स प्रतीवर्स को क्या कटा थे पेंसल पर जहां ने अपने उसके बेगम थे थे उसकी याद में इसने क्या किया? ताज महल का निर्मान करने में जो अस्थापत के मतविश्च ने ठिटेट किया अस्थापत के कलाकार जो पाथ उसका नाम क्या था उसका नाम था उस्तार अहमत लाहौरु था ते क्या था अस्थापत के तारीघा डाव नेरा है यहां पर साजान नहीं नहीं मयूर सिंहासन का निर्मात है मयूर सिंहासन का निर्मान किसने कराया था ताजमान ने कराया है सव्री और शाहाना कराए बात करें यहां पर जो साहज रहा है उसको क्या असमापत्य आपत्य कला का इस तापत्य कला का इस दीए साहा नहीं है व्यों को राध्धानी की अपनी राध्धानी को आगरा से तरह आए बन राध्धानी को आगरा से देली लेका रहा है और देली में उस्षेने कौन से अर्प्यास तक में दू तो साह जहानाबाद का नहीं रखता साह तो साह जहां के जो फुत्रत है साह जहां के जो पुत्रत है उनके पुत्रों में देखा तो दारा सिखो दारा सिखो ठीक है जो काफी विद्वान है उसने और उपनिशत जो था उस अनवाद कराया था उपनिशतों का अनवाद कराया था और अंग्जेब और दारा सिखो के बीच में धर्मट का जो जो आँपे अधर्शासन को लेकर के तर धर्मट का धर्मट को यूद्व कब हुआ था अधर्मट का यूद दाहर ओर दो पंद्रह अप्रेट की यूद्व की इसमें यहां पर बात करें यहां पर सहां जहां को अठ जोन तोलोस ऑन ठाउं तो बंदी बना लिया था आगरा में बंदी बना लिया था ठीक है और 22 जून सरी 22 जैनुरी तोलोस च्यासट में इंकी विवेट्व हो थे ठीक है यहां पर अरंग्जेव के बारे में ठीक है तो अंग्जेव का जू जान सा था च्यासट गोजब्ण हो था 24 अप्रूबב Dal. 24 अप्रूबर 5 cuodших 8 सो जब्ण आ रखो तॉम dog अधा तुहात में ऑन हो ज़िनमा था तॉम दौहात में खाथ में तौहात करें नहीं है मोहम्मद हकेम भार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपार्मुपा क्लिए रहे हैं बात के रहे हैं क्यों और अंगेब ने जजिया कर पुना लगा दिया था जजिया कर पुना लगाया था कब लगाया था सिट्षिन सेटी टाइम चलो सब्सक्राइब पुना सी ठीक है और अंगेब ने डेवी का मक्रवर्या का निर्मान तर आए डेवी के मक्रवर्या का निर्मान तर आए तब कर आए इसने अग्या सिमें शुलस अंग्या सिमें शिक्स्टिंग सेटीन और तहां पर रहा है तो अरंगावाद अरंगावाद तहां पर अंगावाद महारास्टाप अ और अंग्याद ने जो था विजापूर और विजापूर और गोलकुंदा इन दोनों को अपने मोगल सामराज में मिला लिया था विजापूर को कप मिलाया था इसलिए 보र सामराज में मिला लिया था और सिवा जी थे ऑगरा मिलने के लिए ब़ुलाया था झींक आगरा मिलने के लिए लिए वह पहिंद सुवाजी को क्या कर लिया बंदी बना करके अगरा में जयफुर भौवन में कैट कर लिया था यह फिर उसके बाद तो वहां से सिवाजी बच निकले था बात करें और तो अरणग्जेव ने जो शिखों के नवे गुरुथ है कि नौए गुरुट था अंतनाम क्या था गुरूट एक बहादूट एक बहादूट तो ठीकों कउनकी हत्या करवा दिया था बात करें यहां पर ठीक है तो जो औरंगे जो था तो उसके सासन का अधार किसके अधार को इसके सासन का अधार था उसने पुरान को बना रहा था था तो और यह सबसे ज्यादा जो भूंदू से नापती थे बात क्या जाए तो से नापती सबसे ज्यादा किसके सासन काल में थे तो और अधार के सासन काल में सबसे ज्यादा इंदू से नापती थे बात करें यहां पर मुगल करें प्रसासन के बारे में तो इसके जो मंत्री परिशत क्या फाल अथा कि मंत्री परिशत को पीजारत आजाता है चाहिए पत्र जारी होता था सरगत सरगत जोड़त होता था इसके दौरा में बक्सी के द्वारा जारी यादा इसके द्वारा में बक्सी जारी होता है यह पत्र होने के बाद ही बात करें यहां पे जो बहुत हो रही है तो उसको भूमि कर तो टैक्स क्लेक्शन के लिए भूमि को तीन भागों बाटा गया था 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 ठीक है कौन-कौन से परस्ट बात करें फस्ते खालसा भूमि क्या होता था कि जो डिरेक्टली बदसा तरियंद्रा में आद है तो डिरेक्टली बात्सा आखे नियंत्रन में जो जो मीन होती थी होमी होती थी शोगा बात्सा के नियंत्री में डिरेक्टली भूमि के बात करें यहां पर तो जागी रूपमी तो जागूए चागीर भूमी तो तंखा के बदल दिया जाता था मतब बेतन को बदल दिया जाता था ठीक है तिस्रे जो बूमी का बर्ग था उसको क्या करते हैं मददे मास मददे मास या उसको सयूर गल्ग भी कहा जाता क्या सयूर गल्ग था ठीक है यह बिसिकली क्या होता था था जी अनुदान में नुदान के रूबह यूंट सु झेक है मघल का लिद्धू शह्ता जी aja उसमें तो अंग्रेज के द्वारा एक राय पदाती सुरूर कुए था किसने किसने किसके डा्रेश के अंधदे लिया था अर्वेसिकलए जो राई पदेती के स्टार्ति किसके समय में हुआ था और यह सेर सर गृषत सर गीज होता हम उसको अप्रबर ने अपने शासन कलमे उसका ज्योत्री हो ठीक है और यह पदेती किससे समध्य थे राइपद दोगी राज़षो से समय थो ने राज़षो से संब्ली के स्ली रहे रहें हाठ्ट मतल कालिम आप रसासंग को बारीहां दखे तो एक प्रणाली कि फिए पर इसमें बेसिकली क्या किया जाता था कि गुरा जिस्वत जो टैक्स था उपस का आधाप कर दिया गाधा उपस गोड़ा आपको आधे टैक्स देना ने थी ठीक है बात करें यहां पे तो मुगल काल में जो रुपे का सबसे जाधा फलाई हुआ था रुपे का जो सबसे जाधा फ़लाई हुआ था किसके समझा नहीं हुआ था और उसमें जो मुगल का लीन का अधार क्या था था चांदी का उपस का जो था उसका काफी कोड़ बता है क्लियर है फिर इसी समय एक प्रथा शुरोड होई ती को सांसन का अधर क्या था मन सभजारी अधारिक प्रत्रा उन सद्धा अभी प्रता किसमें में वा था तो यह आकवर ख्रॉम्द तो यह था मुगल का लिम्ग त्यसाशन से संब्दिद नेक्स्ट देखते हैं मराठा शमराजी के बारे में माराटा समराजी की बात पर तो यहां पर संस्थाफक कोन स्था my और था अमरी सिवा जन की बात करें यहां पर 727 शोंगी सथाईस्वे होगा टेर पनों कंगार वा ते सिववुद्ध नेर Hai सिव नेर का विवा था सिवुनेर दुर नो हुआ महंता हूँ इनके पिता के नाम में बात करें से तुम कि पिता का थी का नाम क्या था ऐकिनका साय जी भोसले, स atenção जीज भोसले कि पिता का नाम कहata? साहज बोसले। अरjutरिमाता का नाम कियाता हैल navy माता के जो नाम혼ों जिय कर अही जाता हो मता जिजयु जै भाया था। मातागाना जी जाबाई था. सिवाजी के गुरु थे. गुरु. तो सिवाजी के गुरु का नाम था कुण्ड देव? क्या नाम को? कुण्ड? श्यिवा जी को गुरु के नाम सा कुम्णा दयो राध्भान मेखनी की बात ल्एी तो और नाफे छिवा जी अपने राध्भान मेखना हुने थे मेटेप Shockerी कर फिंद पतीक्र hm amanti जर्डत को ड़ाइव्फत्र द घंद फिंदू ठीक है शिवा जी को राजय खुपाधि किसने दिया झाय तो其實 वर गुषने दिया तो to सिवा जी को मारने के लिए जो बिजापुर्ता सुल्तान था उसने अपने सेनाप्रतिश का नाम था अफजल अफजल खान को सिवा जी को मारने के लिए बेजा आता लेकिन सिवा जी ये उसके ट्रत्या अफजल था कि क्या ट्रत्या अफजल बात करें हां फिर एक संधी होई थी पुरंदर की संधी पुरंदर के संदिय उत्व हो इत्थी वो कप वह थी पुरंदर के संदिय जाय सेंग और किसके बीच में हो थी है तो महाराजा जैसें जैसेंग और सिवा दुके बीच में हो थी है ठीक है सिवा जी ने एक सहर है सुरद सिवा जी ने सुरद को दो बार लूटा था कब कब लूटा था शुला सव चॉशच्ट्व नूटा था और शुला सट्रेट प्रिवत्त कर स्वाध्र सिवा जी का मंध्री मंडल में उक्ट्रा थे यां और सिवा जी के मंध्री मंडल के बात ने नेक्ट्र मंत्री मंदल को स्ट प्रधान का जाता है का जाता था पत्रें आपर कि सिवा जी ने अंग्रेज़ों से प्रधान अंग्रोजय ने सिवा जी को हो दिया था ठीक है माराखों के समय में केको घुराजेशों की प्रधा शुरू होई थी घुराजेश केलेक्शन का तो कौन से प्रधा था सर जमी प्रधा से होगा था और एक फिसेद संबनिता राजेश को बहुराजेश स्विट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् वीडियो को ज्यादा ज्याधा ज्यादा लायक करें खिजिए और अपने दोस्तों के साथ आपके सबसेश के दिल, गुद लग्ट, थैंक यू.